15 देखो भी 15th question देखो देखो 15th question x-a whole square plus y-b whole square is equal to c square और क्या प्रूव करना है वो आप भूक में पढ़ो जे रहा 1 plus dy by dx 1 plus dy by dx only dy by dx का square है this whole square 3 by 2 raise to power 3 by 2 upon d2y upon dx2 this is a constant independent of a and b ये क्या है constant है independent of a and b कैसे प्रूव करेंगे देख बज़राओ पहले इसको differentiate करो 2 into x minus a plus 2 into y minus b 2 into x minus a plus 2 into y minus b और जब y minus b का होगा तो यहां पर divide by dx minus 0 भी आएगा पावर आएगे पावर आएगे पावर एककम फिर इसके में भी पावर आएगे पावर एककम फिर पावर के नीचे वाले का डेरिवेटिव तो डिवाएगे इस माइनस 0 आएगा चीक है तो को कॉमन लेकर कैंसल कर दो तो कितना आएगा x minus a plus y minus b into dy by dx इस इस इक्वल तो जीक है अब यहां से dy by dx की value find करो तो y minus b तो को कॉमन लेकर कैंसल कर दिया क्योंकि right hand side में 0 था minus of x minus a dy by dx minus of x minus a upon y minus b समझा है dy by dx is equal to minus of x minus a upon y minus b यह dy by dx की value आगी हम हमें dy by dx2 की value find करनी है क्या होगी dy by dx2 की value देखो जड़ा minus होगी y minus b का whole square y minus b का whole square y minus b यहां as it is रहेगा और derivative करेंगे x minus a का x minus a का derivative क्या होगा 1 minus 0 so into में 1 minus y minus x minus a into y minus b का derivative करेंगे y minus d का derivative क्या होगा dy by dx minus 0 यहां से क्या आगया देखो जड़ा d2 y by dx2 is equal to minus 0 यहां पर हमारे पास y minus minus x minus a into dy by dx dy by dx की value क्या है भी देखो जड़ा है यहां पर dy by dx की value क्या है यह value हम यहां पर डाल देखो क्या आएगा यहां पर minus of x minus a upon y minus upon पूरे क्या पूरे क्या है y minus b पॉल्स चीक है अब यह minus यह minus और यह minus दोनों मिलके क्या हो जाएगा प्लस और else इंगे तो यह y minus b इस y minus b के साथ मर्टिक आएगा क्या आएगा देखो जड़ा minus of y minus b whole square plus x minus a whole square upon यह y minus b नीचे आया क्या आएगा y minus d whole q y minus b whole q q चीक है यह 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 d to y by d x क्यों आएगा अब एक बास बताओ यह y minus b whole square plus this यह बारी तरह देखो इसको किसके equal है देखो यहां से यह c square के equal है यह c square के equal है तो इस complete प्रम के जगे हम क्या रख सकते है c square रख सकते है so this is c square upon y minus d का whole q right यह आएगा यह हमारे d2 y by dx की value आभी second derivative आप हमें value find किसकी करनी है देखो जरह find किसकी करनी है 1 plus dy by dx ka whole square raise to power 3 by 2 upon d2 y by dx इसकी value find करते है बताओ जरह क्या हुआ प्रूब करना है कि यह वाली expression एक constant number है यह expression है जो मैंने अभी दिखी है यह expression क्या है एक constant इसकी value find करनी है और वो एक constant number आनी सकते है ठीक है so this is equal 1 plus dy by dx dy by dx dy by dx की value गताओ क्या आई थी dy by dx की value क्या थी आई थी dy by dx की value थी dy by dx की value थी x-a upon y-b x dy by dx की value क्या थी minus of x-a upon x-b x-b पूरे का whole square थीक है यह dy by dx की थी y-b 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 यहां थी पूरे के थी थी यह थी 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 रहिए थी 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 अब देखे ज़रा यहां पर यहां पर एक ब्रेकट का तो यह क्या आगया वन प्लस एक्स माइनस एक होल स्केर य माइनस एक होल स्केर आज़ा देखे इसकी पावर कितनी है जिसके पावर थरी बाई तो माइनस स्केर अपोन वाई माइनस बीका होल स्केर इसकी अब हमें कोई जरूरत नहीं है इसलिए मैं इसको कट कर देता हूं देखो ज़रा इसे रहा हो यहां पर एलसीं लोग यहां पर एलसीं लोगे तो क्या आ जाएगा इसलिए मैं इसलिए यहां झाए लोगे आए उडा न देखो जरूरत नहीं है जल्सकेर अबाद ट्रूरत नहीं है लोगे तो is equal to कि देखो जरा वे बचो अपने कुस्यन को सुरुवात में कि इस इसकी वैल्यों क्या थी वाय माइनश क्यूस्क इसकी क्या थी इसकी वैल्यू थी स्थिगे तरह क्या थी इसकी वैल्यू और यूल स्क्विप रज billion क। तरी भाइटू में इसको रेसी प्रोक्रव कर दे माइनस बिगनिंग में लगा देते हैं इसको रेसी प्रोक्रव कर देते हैं यह ना दो थो करत यह सिसे कि पावर कितनी यह से सकेर कि पावर कितनी है कि अच्छा ढ़ेगा थीच्ण कि नीचे वाइड मैंने स्दी इसके पहल कि इसा कुत होगा वाय मैंने से पावर क्या आएगी आ इंटू क्या है य माइनस भी ओल क्यों यह अगर आप इसको इससे कट कर देते हैं और सी स्केर में टू पावर यहां से कट कर देते हैं इस इकल तो माइनस एक एक और यहीं हमें प्रूव करना था इस टम की जो वैल्यू है वह क्या आती है एक कॉंस्टेंट आती है independent of end right next question hain 16th cos y is equal to x cos a plus y right prove that d2y by dx2 is equal to this your book may read sorry d2y by dy by dx dy by dx is equal to cos square a plus y upon sin a यह है ज्यान से देखो क्या प्रूब करना है प्रूब यह करना है cos square of this ठीक है हमें काम करता है क्या क्रें देखो बच्चो वाई निकालना यहां simple सा नहीं है वाई simple नहीं है तो dy by dx निकालने में थोड़ी दीकत आएगी लेकिन यहां से x find करना बहुत आसान है x की value क्या होगी यहां से x is equal to cos y upon cos of a plus y देखो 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 का होल स्केल कर दिया आप डिनॉम्नेटर को यहां रखो और ध्यान रखना वाई करी स्पेक्रमें डिफ्रेंशेट कर रहे है तो y x का काम करेगा x y का काम करेगा ठीक है नहीं easy है देखो आसान हो जाएगा भी यह को cos of a plus y पहले हम दिनॉम्नेटर को एजटीज रखेंगे cos a plus y एजटीज रा और numerator का derivative करेंगे numerator है cos y cos y का derivative क्या होता है minus sin y मैं beginning में लगा देता हूं और sin y यह हो question tool में बीच में minus होता है अब cos y को as it is रखें cos y को रखें as it is derivative करेंगे denominator का और denominator क्या है देखो denominator क्या है इस cos a plus y का derivative क्या होगा बताओ cos a plus y का minus sin आएगा तो उस minus के रखेंगे यह plus हो जाएगा minus sin a plus y into into dy by dx into dy by dx नहीं आएगा कोई बोलता है क्या into dy by dx नहीं आएगा क्योंकि y के रिस्पेक्ट में derivative करने इसको मैंने क्या बना दिया प्लस बना दिया चल आ जहो आगे अब दिये देखो sin a plus y मैं इसको उल्टा लिख रहा हूं sin of a plus y into cos y into cos y यह बारवाली टर्म को मैंने पहले लिख दिया और इसमें भी मैंने sin को पहले लिख दिया प्लस में प्लस में नहीं अब यह ट्रम लिखेंगे तो इसब माइनस की है minus of cos a plus y into sin y upon cos square a plus y cos square a plus y आये हैं आतक समझ अच्छा पार्टी इधर आजाओ तो dy by dx की वेल्यू क्या आई जरह बताव अर्मान सर देख वह a sin a sin a a का मतलब यह लाएंगा cos b y cos a sin b sin sin a cos b – cos a sin b क्या बनेगा बताओ sin of b चब माइनस का sin a – b a – b d k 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 cos square a plus y dx upon dy so dy upon dx ki value kya aye gi cos square a plus y upon sin चलो नेक्स कोश्टन देखो जा नेक्स कोश्टन सिंपल है X is equal to देखो X क्या है 17 थे ना यह question X is equal to a into cos t a into cos t plus t sin t t sin t x is equal to a cos t plus t sin t A plus or t is equal to all right केरा है मेरा मेरा क्या मेरा मैं से निक है t sin t है यह मैने तो अपना बदल दिया और y कितना दिया हुआ y is equal to a into sin t minus t cos t आवाज नहीं t cos t a into sin t minus t cos first of all to dx upon dt और dy upon dt find करेंगे so first वाले को हम differentiate करते हैं किसके respect में t के respect में so X का derivative find out करो dx by dt क्या होगा dx by dt is equal to यह bracket के भाहर होगा I think check करो एक बर a into बताओ cos t का derivative minus of sin t plus t sin t पर product rule लगेगा तो t को as it is रखें sin t का derivative करेंगे that is cos t right plus में sin t को as it is रखेंगे और t का derivative क्या आएगा into 1 into 1 तो यह sin t ही बन जाएगा टुरू ना स्वी बैजिए च्रीक है देखो जब रखेंगे अच्छुद सो डी एक्स भाइव । की value क्या आगई this is a into byत्या की sin t से हम इसको cut कर देते हैं minus sin t plus sin t cut हो गया तो जो क्या बचागा a t cos t यह value बचेगा ठीक है, A T cos T, so यहाँ पर हमारे पास अब, D X upon D T के वेड़ी, अब किसकी वेड़ी कारें? यह कर सकते हैं, D Y upon D T, D Y upon D T, बताओ D Y upon D T, A as it is, sin T का derivative क्या हो गया? cos T, minus, minus use करके करना इसको, bracket use करके करना, sorry, T as it is, cos T का derivative क्या आएगा? sin T, बाहर लगादो minus, यह को स T का derivative minus sin T होता है, plus में, cos T as it is, derivative क्या लिखना है T का, T का derivative क्या होगा? cos T into 1, cos T की रहेगा, एक ब्रैके ओंडी क्लोज करना है, ठीक है? so, D Y upon D T is equal to, A into cos T, minus, bracket open करो भी, यह क्या हो जाएगा, minus minus plus, T sin T, T sin T, minus cos T, cos T से cos T को कट कर दिया, D Y upon D T, A T sin T, D Y upon D T की वेल्यू क्या आभी, A T sin T, उसके बाद, D Y by D X T value find करनी है, so, D Y by D X T value क्या होगी, यह होगी, D Y by D T, divided by, D X by D T, correct? क्या करें, D Y by D X, बताओ, D Y by D T की वेल्यू बताओ, बाते मत करो, A T sin T, A T into sin T, upon, D X upon D T की वेल्यू बताओ, A T cos T, A T sin T upon A T cos T, A से A को कट करो, जो करो, A से A को कट करो, T, C, T को कट करें, जैंने बहुत ज्याधा कर्सिप्ने रगते है, सब्सक्राइब करें तो दी वाइ अपॉन दी एक्स क्या बन गया बताओ जड़ा मैं साइन अपॉन कॉस पेंजेंटी राइट अब अब फाइंट करना इसका सेकंड डरिवेटिव तो क्या होगा सेकंड डरिवेटिव अपॉन दी एक्सक्राइब यहां से तमझने वाद है तेंजेंट का डरिवेटिव इसनो क्या होगा सेकंड स्केर सेकंड स्केर ट लेकिन हम तो डिफेंट एक्स की रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो डरिवेटिव तो ट का भी होना चाहिए तो ट का डरिवेटिव क्या होगा अच एक बात होगा डी एक्स की वैल्यू यह है तो डी टी वाइड एक्स की वैल्यू क्या होगी 1 upon a t cos t, a t cos t. So, d 2 i by d x 2, d 2 i by d x 2 is equal to secant square t into d t by d x is what? 1 upon a t cos t, a t cos t. So, what is it now? देखो बचो, यह cos numerator में जाएगा और क्या बन जाएगा? यह बन जाएगा secant t, क्या बन जाएगा? secant t, और एक secant square t पहले भी है तो यह बनेगा secant 4p और नीचे क्या आएगा? क्या है? हमें यही प्रूब करना था, मतलब answer find out करना था, next question क्या जाओ जाओ जरा, क्या है next question? next question 18th को अभी छोड़ दो, 28th को भी छोड़ दो या करना है तो कर लो, 19th वाला चलो मैं करवा देता हूं आपको, 20 में क्या कह रहा है? प्लस, cos A, sin B, and difference, using the fact that this is equal to this and differentiation find the sum formula for cosine, का formula find करना है, तो इसको differentiate कर दें, ठीक है, sin का derivative क्या होगा भी, A के respect में differentiate कर देते हैं इसको, इसके respect में, A के respect में, sin A, sin का क्या होगा, cos, cos A, cos of A plus B, cos of A plus B, is equal to, sin का derivative cos, ठीक है, A के respect में करना है, तो A का होगा 1, और B का 0, तो 1 plus 0, A के respect में करना है, तो A का क्या होगा, 0 into cos of B, ठीक है, sin A का derivative क्या होगा, cos A, और product rule लगेगा, लेकिन यह constant है, तो constant multiply यह divide में, as it is रहता है, तो यह अज़ी रहेगा, sin A का derivative क्या होगा, cos A, इन तो में A का करेंगे, क्योंकि A के respect में करना है, प्लस, cos A, cos A का derivative क्या होगा, होगी, cos A का derivative minus of sin A, और sin B क्योंकि constant है, constant multiply as it is रहेगा, तो यहां से क्या आ गया, यहां से आ गया, cos of A plus B, this is equal to, यह क्या बना, cos A, cos B minus sin A, sin B, बस आई गया, cos A plus B is equal to, cos A cos B minus, sin A, sin B, यही तो लाना था, cosine का सम, cosine formula, cosine formula point करना था, यह एक लाइन का कुछ नता था, क्याता होगी है, ठीक है, 28 वारा हम बात में करेंगे, 21st वारा स्लिवस में नहीं है, 22nd पर आजाओ सीदे, मज़ा आ गया, 22nd, 22nd पर आजाओ अफट आफट आफट, 21st मत देखो धर, 22nd, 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 26nd, 22nd, 23rd, 22nd, 24rd, 24rd, 24th, कि एक हैं इन ट कि एक हैं नंकली आगट का ज्यां स्थभाइब प्रेम्गा अड बहुत किया हमारेनऎ एक हमारे लिए दाएं आज सिरा पावाइं का खेल है कि देख और बच्चों पाइ डेरिवेटिफ स्क्र ABOUT टो फोड़ने है तो क्या करेंगे ड़्समें डी d y by d x d y by d x is equal to अब हमें पता e की पावर x का derivative करते हैं रहता है इंटू में पावर का अलग से होता है तो e to the power a e to the power e to the power a cos inverse x as it is रहेगा इंटू में पावर का derivative होगा e multiply में as it is रहेगा cos inverse का derivative क्या होता है minus 1 upon under root 1 minus x square तो यहां से क्या आएगा इस ट्रंग को जान दो इस ट्रंग को left सब्सक्राइब देखो यहां पर d2 y by dx2 की साइड में 1 minus x के रहे है ना इस लिए 1 minus x को left multiply कर दो यह जो 1 minus x के रहे है इसको left multiply कर दो इन्टो दी वाइवा दी एक सब्सक्राइब अच्छा पच्छों ध्यान से देखो और ध्यान से नहीं बहुत ध्यान से देखो कि आपको क्या लग रहा है कि मुझे ऐसा लग रहा है मुझे ऐसा लग रहा है कि यह टर्म वाई के एक्वल है कि अधी और गज रहेगा देखो यह तो इदर चला गया माईन से और माईनसस बचë अंपम और यह मैनस वने और्यो कर देखो आदेखो नहीं समझेरें यह यह वाली तर्म जो तरफल में है यह वाइक एकवल है यह और यह माइनस वन और जो दिनॉमिनेटर था वह दुन पहली लेफ्ट में मुल्टिपल एक प्राइप कर चुके हैं देखो जरा देखो जरा स्केरिंग से करना चाहते हो तो स्केरिंग कर लो अब स्केरिंग तो दिमाग में आ गया ना अब दूसरा वर्सी कर लो कर लेते हैं स्केरिंग बोच साइड करेंगे इसका रूट कैंसिल हो जाएगा जो हुआ इधर वन माइनस एक्सकेर स्केरिंग करेंगे तो यहां पर यह रूट कैंसिल हो जाएगा वार दी या जो जाएगा square this is equal to a square y square चलो अब derivative करते हैं इसका so 1 minus x square as it is बताओ इसका derivative बताओ पावर आगे पावर एक कम d y by d x इसकी पावर कितनी एक कम हो जाएगी 1 हो जाएगी कि इन्टू में जो पावर के नीचे function है उसका derivative करना है यानि कि d 2y by d x 2 कि d y by d x का derivative करेंगे जो कि क्या होता है d 2y by d x 2 प्लस प्रोड़क्ट टूल भी लगाना पड़ेगा तो अब इस d y by d x वाली टरम को second वाली टरम को as it is रखेंगे फस्ट का derivative करेंगे इसका derivative क्या होगा माइनस 2x माइनस 2x इन्टू जो second term है d y by d x all square वो as it is रखेंगे करेक्ट इस इस इक्वल टू राइट हैंड साइट को अगर आप देखें तो a square constant है constant multiply या divide में हो तो as it is रहता है derivative किसका होगा derivative होगा y square का y square के derivative को क्या लिक होगे 2y dy by dx is it correct चीक है चलते हैं आगे अब आप throw out देखो left side और right side में देखो 2 into dy by dx पूरे में common है left side में भी है और right side में भी है left side की हर एक ट्रम में क्या है 2 into dy by dx देखो यह रहा 2 into dy by dx यहां पर भी 2 भी है और एक dy by dx इसमें से ले लेंगे और right side में भी 2 or dy by dx दोनों है तो left side से common लेंगे और right side में भी है तो cancel out हो जाएगा क्या हो जाएगा cancel out हो जाएगा तो left side में 2 into dy by dx common लिया right तो क्या बचेगा 1 minus x square into d2y by dx2 into d2y by dx2 चीक है राइट माइनस में यहां पर क्या होगा बैट 2 common ले चुके हैं तो only x बचेगा into dy by dx क्योंकि यहां पर whole square था यहां पर whole square था एक बार चला गया तो एक बचेगा this is equal to बताओ जरा right side में 2 dy by dx है बिलकुल है जी और a square y भी बचेगा उसके बाद तब लेट का dy by dx वाली जो तरम है 2 dy by dx यह right hand side से cancel out होगी so we are left with this term ठीक है यही हमें true करना था so बचेगा क्या 1 minus x square this implies 1 minus x square into d2y by dx2 minus x into dy by dx is equal to a square y यही हमें true करना था है कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेस्टेंस हैं रच्चो देखो जरा एक्जामपल 42 नए वाली बुक में एक्जामपल 42 है यह एक्जामपल 42 न्यू वाली बुक में एक्जामपल 42 है इसको तुम कर लो गया इंग करके दिखाओ मझे ती प्लस वन बाइटी और इसकी पावर क्या है बताूब या डेरिया बताो Ñ का डेरीवेटिव बताओ डी बाइटी टी ति के रिस्पेक्ट में करेंगे बलो कि' का इस रहता है इन्टो में क्या होता है लोग ओफ है ल्ट है कि का वैग्टीव डेया नतर समिह सई तथे बाझ में लेकिन पावर में अगर कोई function हो तो उस function का भी अलग से derivative होता है तो power में जो function हो वो क्या है देखो जबाए क्या है power वाला फॉलप टी प्लस वणापॉण टी टी इसका अलग से होगा क्या होगा इसका टी का derivative करो पहले ती का क्या होता यह one से माइनस वन गाए टंव स्क्राइब हो गया मैं टीका डर्यवेटिव क्या होगा वन माइनस-वन वाइग इसको तो यह छोड़ देते हैं अब डी एक्सपाइड करते हैं तो डी एक्सपाइड डीटी क्या होगा यह पावर है इसी वैरिएबल के उपर पावर है तो पावर मल्टिप्लाइड में लिख देंगे और पावर एक तो टी प्लस वन बाई टी और इसकी पावर के माइनस कुंद अब इसका डेरिवेटिव देखो जेरा टी का डेरिवेटिव बताओ क्या होगा टी का डेरिवेटिव वन माइनस वन बाई टी स्केर वन माइनस वन बाई टी स्केर ठीक है आप क्या फाइंट करना है दी वाई बाई दी एक्स D Y by D Y so that is D Y by D T divided by D X by D T so what is it A into T plus 1 by T raise to power a minus 1 into 1 minus 1 by t-square k to the power t plus 1 by t log a 1 minus 1 by t-square upon कि अपोन क्या वर होगा भी एंटू टी प्लस वन बाइटी वेस्ट पार a minus 1 into 1 minus 1 by t-square ये तर्म तो बिल्कुल बैसी कट हो जाएगी कि जो बचे गई आपका असरा जाएगा कि चलू आगी मैंने जाएगी करता है कि नेक्स क्वेशन क्या है यह कहता है कि डिफ्रेंचेट सबसेट सेस्ट कि देशन क्या है किले कि रिफ्रेंचेट में आ एक डिफ्रेंचेट प्षप्ट में इतौ उथ आप भाव गों अक्या है बच्ट में एसको अविछ आप लूबोत कॉस्ट में इसके दितले साथी है MA मिडेंगेंख्ट मीद्स इसको डिफ्रेंशेट करना हो उसको यूजू करो जिसको डिफ्रेंशेट करना हो उसको यूजू करो चीक है तो इसको विए जूंकर लो तो जिसको differentiate करना है उसको यू अजून करना है जिसके respect में करना है उसको भी अजून करने जिसको भी अजून करना है तो यहां से यू को differentiate करना है विद रिस्पेक्ट टू वी मतलब जब आपको डिफ्रेंटियेट करते हैं तो क्या पाइंट करते हैं जब यू को डिफ्रेंटियेट कर रहे हैं इसके आप्ट डिफ्रेंटेट करते हैं तो यू किसका फंक्शन है बच्चो एक्सका टेरिटी में सो यू का डरिफ्रेंटियो बताओ डिफ्रेंटी इएक्स क्या होगा अधाज इक्वड़ इक्स दाउ और क्या बन गया यह साइन 2x बन गया ठीक है देखेंगे आगे इसके जो रख लेंगे नहीं को पर चैंसल कर देंगे और जो सेकिंड फंक्षिन हमारा वी उसका डेरिवेटीव करेंगे वी का डेरिवेटीव बताओ क्या होगा dv by dx e to the power cos x e to the power cos x into cos का डेरिवेटीव पावर का डेरिवेटीव करेंगे that is minus 9x चीक है या गया अब हमें क्या फाइंड करना है हमें du by dx find करना है du by dv find करना है so that will be du by dx x को पहले सही है y तो है नहीं करना कुछ नहीं कुछ नहीं कुछ लेना ही पड़ेगा बट एक्स मत लेना जो भी लो एक्स नहीं होना चाहिए du by dx upon dv by dx so what is du by dx इसको वही लिख लेते हैं 2 sin x cos x ही लिख लेते हैं और नीचे क्या है dv by dx क्या है e to the power cos x into minus sin x तो अब क्या करें साइन एक से नेख से साइन एक सो कट कर देते हैं क्या बचेगा हमारे पास अच्छा देखो माइनस बचे माइनस को तो टू के साथ लगा देते हैं पॉसेक्स भी बचेगा और जो डिनॉम्नेटर में ई तूदा पार को सेक्स है इसको नियुम्नेटर में लिखना हो तो it is a power minus 4 6 ऐसा कर देंगे अब बुक में वैसे दिनॉम्नेटर में छोड़ा हुआ तो आप दिनॉम्नेटर में छोड़ सकते हो ठीक है तो बच्छों या आपकी मिस्लिम्स एक्सरसाइज दम होगी और चाप्र भी और चाप पॉर्शन इस तर्पर में से हमारा रह गया है वह हमें करना है बाकि यह चक करना है